Good morning and welcome back to the online classes conducted by Sunrise School. Dear students, we are on your second English book, Vistas, and yesterday we read third chapter. The name of the third chapter is A Journey to the End of the Earth. धर्ती के छोर की आत्रा. तो कल हमने धर्ती के छोर के बारे में पढ़ा, धर्ती के दो छोर हैं, एक उत्तर में हैं, और एक दक्षिन में हैं, उत्तरी छोर को North Pole कहते हैं और धक्षिनी छोर को South Pole कहते हैं, और जो South Pole है वो अन्टारक्टिका रीजन हैं, यह हमारे प्रत्वी का एक महादीब है, Asia, Africa, उत्त्री अमरीका, दक्षिनी अमरीका, और उसके बाद ये चोथा बड़ा माद्वीफ है अंटारक्टिका तो हमने कल पढ़ा अंटारक्टिका पर इतनी सर्दी है कि यहां सर्दियों में टेंपरेचर माइनस 127 डिगरी तक पहुंच जाता है इसलिए वहां किसी भी परकार के जीवन की कल्पना करना असंभव है दूसरी बात वहां जहां भी दिखाई दे दूर दूर तक बरफ के पहाड दिखाई देते हैं बरफ का सागर दिखाई देता है परत्वी का एक और शिरा है जो मैं अभी बता रहा था नोर्थ पोल सर्दी तो नोर्थ पोल पर भी बहुत ज़्यादा पड़ती है वहाँ पर भी बरफ जमी रहती है लेकिन वहाँ का जो हाइस टेंपरेचर है जो सर्दियों में सबसे कम होता है वो है माइनस पचास डिगरी और माइनस तेरा डिगरी के बीच रहता है और जब गर्मी का मोसम आता है नोर्थ पोल पर तो वहाँ टेंपरेचर जीरो डिगरी के आस पास पहुंच जाता है इसलिए वहाँ पर कुछ से जीव वहाँ पर पाए जाते हैं और थोड़ी जो कुछ ऐसे भी स्थान है हाला कि ये पूरा सागर है नोर्थ जो पोल है जिसको हम आरक्टिक सरकल बोलते हैं ये पूरा एक महा सागर है लेकिन ये बरफ से जमा रहता है तो महा सागर पर भी बरफ जमी रहती है फिर भी यहाँ कुछ से जीव जन्तू अवस्य मिलते हैं और कुछे के लाके हैं जहां पर जन जाती है लोग भी रहते हैं जो कई हजार सालों से या रहते आई हैं जैसे आपने सुना है दुर्विय भालू वगरा ये वहीं नोर्थ पोल में मिलते हैं लेकिन दक्षनी पोल में तो टेंपरेचर बहुत हीड डाउन होता है इसलिए वह तो ये साउथ पोल है जिसको हम अन्टारक्टिका कहते हैं इस महादवी पर लेकिका जाती है और दिराइटर तिसानी दोसी है यहां पर ये वहां जाकर रिलेट्स हर एक्सपीरियंस अपने अनुभव बता रही है कि वहां उसको कैसा अनुभववा अन्टारक्टिक पर जा कर कल मैंने बताया था कि यहां 6 मेने के दिन और 6 मेने की राते होती है जब यहां पर दक्षनी दुरू पर 6 मेने का दिन चल रहा होता है उस दोरान उत्री दुरू पर 6 मेने की रात चल रही होती है और उत्री दुरू पर जब दिन चल रहा होता है 6 मेने तब दक्षनी दु ये बिल्कुल एंड पर हैं और सूरिये के सामने एक हिस्सा लगातार 6 महीने तक रहता है जैसे नौर्थ पॉल है वहाँ पर 20 मार्च से और 23 सितंबर के बीच 6 महीने तक सूरिये उदेह होता है सूरिये उदेह होता है फिर दीरे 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 आसमान में चड़ता है जैसे हमारे यहाँ पर 6 बजे सूरिये उदेह हुआ 12 बजे हमारे आसमान के सिखर पर पहुंच जाता है लेकिन यहाँ पर नौर्थ पॉल में सूरिये उदेह होता है और लगबग 3 महीने में जाकर के सिख उखर पर पहुंचता है और तीन महीने के bit फिर दीरे दैलना शुरू होता है और छह महीने के बाद 줘 पॉयक्त हो जाता है तो जैसे यहांत होता है तो सुर्य है दक्जोच संगोर पर निकल आता है और फिर अंटारख्टिगा से जिन तो यह आपने पढ़ाकल मैंने आपको बताया तो यहां पर राइटर तिसानी दोसी रिलेट सार एक्सपिरियेंस एट अन्टारक्टिका कल हमने गलोबल वार्मिंग के बारे में थोड़ा जिकर किया था यह आगे हम और रिटेल से समझाएंगे तो जितना भी तापमान बढ़ता जाएगा उतना ही प्रत्वी पर विनास बढ़ता जाएगा तो इसका स्टड़ी करने के लिए बहुत से लोग वहाँ पर जाते हैं वेग्यानिक लोग भी जाते हैं और इस प्रोग्राम में तो स्टूडेंट्स को लेकर जाया जाता है तो हमने इसके दो पैसेज पढ़ लिये थे अब हम इसका तीसरा पैसेज पढ़ेंगे ओके तीसरा पैसेज है हमारा यहां से तो कल हमने अंटारक्टिका का इतिहास भी पढ़ा था पार्ट ओफ हिस्ट्री हमें पता चला कि लगबग 600 मिलियन साल पहले एक महाद्यूप होता था सुपर कॉंटिनेंट जिसका नाम गोडवाना था जो आज अंटारक्टिका जो आज है इसके इर्दगिर था ये भूत ही विसाल महाद्यूप हा जिसमें एसिया यूरोप अफरीका यह सब महाद्यूप इखटे थे आस्टेलिया यह सब महाद्यूप इखटे थे उस समय के दो ही महादवीप थे दुनिया में एक यूरेशिया महादवीप और एक गोंडवाना महादवीप लेकिन कुछ सालों पस्चा आते लगवग 500 मिलियन साल तक तो ये ठीक ठाक रहा लेकिन आज से लगवग 500 मिलियन साल पहले कुछ ऐसी मुमेंट हुई कि परत्वी पर जो गोंडवाना ये बिखर गया और आज के महादिपो में बट गया तो इस परकार हमने इसका इतिहास पड़ा और जानते हैं अंटारक्टिका के इतिहास के बारे में तो लेखी का कहती है to visit अंटारक्टिका now is to be part of that history अंटारक्टिका की विजिट करना अंटारक्टिका जान इसका मतलब है कि उस इतियास का हिस्सा बनना To be a part of that history उस इतियास का एक हिस्सा बनना वहाँ जाकर हम प्रत्री के इतियास का हिस्सा बन जाते हैं To get a grabs Grabs होता है समझ वहाँ जाकर हम क्या समझते हैं Of where we have come from यह हमें पता चलता है कि हम कहां से आये थे And where we could possibly be heading और possibly समझत है हम उदर ही heading बढ़ते जा रहे हैं जहां से हम आये थे उदर ही बढ़ते जा रहे हैं मतलब विनास से निकल करके आये थे हम फिर विनास की तरफ जा रहे हैं It's to understand यहां आकर क्या होता है Understand समझ में आता है The significance महतव समझ में आ जाता है Of Cordylaran Fords Cordylaran की जो चटाने है Fold मीन परते होती है Cordylaran चटानों की परतों का महतव हम समझ लेते हैं यहां आकर And Pre-Cambrian Granite Shields Shields मीन भी चटाने होती है और प्राचीन समय की Cambrianian Granite की चटानों के बारे में हम पढ़ लेते हैं Study कर लेते हैं इन चटानों की study करके हमें पता चलता है कि प्रत्वी कैसे बनी थी Ozone and Carbon यहां आने का मतलब है Ozone और Carbon की study करना Evaluation होता है Vikas And Extinction होता है Vinas Evaluation and Extinction यहां आकर Vikas का अध्यन करना और Vinas का अध्यन करना When you think about all that can happen In a million years जब आप सोचते हैं कि all that can happen कि इतना सब कुछ हो सकता है In a million years एक million साल में ही इतना सब कुछ हो सकता है क्योंकि एक million साल पहले तो प्रत्वी बड़ी अच्छी थी लेकिन एक million साल में ही प्रत्वी इतनी बदल गई है दूसी थो गई है और प्रत्वी का इत्यास तो 6.5 million साल से भी 650 million साल से भी पहले का है तो एक million साल में जब इतना कुछ change हो जाता है जब हम ये सोचते हैं तो it can pretty mind boggling तो ये हमारे दिमाग को mind को boggling कर देता है मतलब जगोर कर रख देता है हमारे mind को एक जटका देता है इमेजन जड़ा कल्पना कीजिए क्या हुआ था इंडिया pushing northwards इंडिया सरक्ता सरक्ता pushing सरक्ता सरक्ता उत्तर की तरफ आ रहा था jamming against Asia और Asia में आकर के फस गया तो आप जड़ा कल्पना कीजिए कि इन महासागरों इन महाद्विपों का निर्मान कैसे हुआ और प्रत्वी पर हलचले कैसे हो रही है इंडिया pushing northwards इंडिया उत्तर की तरफ बढ़ता जा रहा है jamming टकराने के लिए फसने के लिए अगेंस्ट एसिया एसिया के साथ फसने के लिए दीरे दीरे इंडिया सरकता जा रहा है उपर to buckle its crust buckle mean तोड़ना crust होता है किनारे और एसिया महाद्विप के किनारों पर टकरा कर इसकी किनारों को तोड़ता जा रहा है इंडिया and form the हिमाल्या और हिमाल्या का निर्मान होता जा रहा है इंडिया के टकराने से एसिया के साथ इंडिया के टकराने से ही माले परवत का निर्मान हुआ था तो इंडियन जो पलेट है वो हर साल थोड़ी थोड़ी उत्तर की तरफ सरकती जा रही है South America Drifting Oak और South America जो दक्सने अमरीका है वो भी सरक गया है To join North America North America में सामिल होने के लिए वो भी उपर की तरफ सरकता जा रहा है Opening Up और इससे एक खुल गया है Open हो गया है क्या? Direct Passes एक direct गलियारा खुल गया है समुंदर में एक रास्ता बन गया है पानी का रास्ता To create a cold और इससे पैदा हो गया Create हो गया है क्या? एक cold, एक ठंडा, सरकम पोलर, दुर्विये, करंट मीन धारा और इससे जो है, एक दुर्विये, ठंडे जल की धारा पैदा हो गयी है तो गलेखी का हमें बताती है कि अंटारक्टिका का इतिहास है ये अंटारक्टिका पहले इतना ठंडा नहीं था पहले वाँ तरह तरह कि वनस्पती पाई जाती थी डाइनासोर जैसे जीव पाई जाते थे जीव जन्तु और वनस्पती से भरमार था ये मात्विक लेकिन एक समय ऐसा आया की प्रत्वी पर मुमेंट हुआ एसिया की तरफ इंडिया बढ़ गया साउथ अमरिका नोर्थ अमरिका की तरफ बढ़ गया और इस तरह बढ़ने से परसांत महासागर में एक डिरेक पैसेज खुल गया जिससे उदर की ठंडी जो धुर्विय धारा है वो बैने लगी और ये बैकर की अंटारक्टिका की तरफ जाने लगी इससे कीपिंग अंटारक्टिका फ्रीज अंटारक्टिका को जमा कर रख दिया नहीं तो अंटारक्टिका इतना ठंडा नहीं था डैसोलेट इसको निर्जन बना दिया and at the bottom of the world और दुनिया की तलैटी पर लापटका अंटारक्टिका को दुनिया से अलग थलग कर दिया और आप देख रहे हैं बिल्कुल साउथ में नीचे बिंदू पर चला गया अंटारक्टिका ये सब मुमेंट की बज़े से हुआ अब अगे लेखिका बता रही है तो इस परकार से अंटारक्टिका महादविप प्रत्वी के अन्य महादविप को उसे अलग हुआ फोर ए सन वर्सिपिंग सन वर्सिप सूरिय पूजक सूरिय की पूजा करने वाला साउथ इंडियन लाइक माईसेल लेखिका कहती है कि मेरे जैसे दक्षनी भारती है जो सूरिय की पूजा करते है मतलब दक्षन भारत में तो बड़ी गर्मी बढ़ती है मदरास वगेरा में मेरे जैसे दक्षनी भारती है सूरिय पूजक के लिए टू वीक्स इन ए प्लेस दो हापते भी ताना, एक ऐसे स्थान पर, इने पलेस, एक ऐसे स्थान पर, where 90% of the earth's total ice volumes are stored, जहां पर प्रत्वी की total ice मीन परप्प्रा, volume मीन मात्रा, कितनी मात्रा है, 90%, प्रत्वी पर जितनी परप्पाई जाती है न, उसकी 90% मात्रा तो यहां अंतारक्टिका परपाई जात is a chilling prospect, यह लेखिगा के लिए एक कपकपा देने वाला prospect था, कपकपा देने वाली बात थी, not just for circulatory, लेखिगा कहती है, कि ना केवल मेरा circulatory क्या होता है, nervous system, नाडी तंतर, लेखिगा कहती है, कि ना केवल यह नाडी तंतर को कपकपा देती है, बलकि metabolic functions, बलकि यह हमारे जो रासाइनिक और भोतिक क्रियाएं हैं सरीर की, उनको भी कपकपा देती है, but also for the imagination और साथ में हमारी कलपनाओं को भी कपकपा देती है, तो लेखिगा यहाँ पर यह कहना चाहती है, कि इतनी ज्यादा ठंड, minus 127 degree temperature, वहाँ पर एक ऐसा आदमी चला जाए, जो गर्मी में रहन रहना पसंद करता हो, जहाँ पर गर्मी पड़ती हो, तो उस आदमी के लिए तो वहाँ सांस लेना भी बड़ा मुस्किल हो जाता है, it is like walking into a big, जाइंट होता है big, पिंग पोंग बाल, पिंग पोंग होता है खोखली, यहां जाकर के ऐसा लगता है मानो हम किसी बड़ी सी ख देखे आगे, it is like walking into a giant पिंग पोंग बाल, and divide और जहाँ पर नहीं है, divide मिन वनचीत है, यहाँ पर क्या नहीं है, of any human markers, इंसान के कोई चिन यहाँ पर दिखाई नहीं देंगे, अंटारक्टिका एक ऐसा है, मानो कि कोई बड़ी सी पिंग पोंग गेंध है, और जहाँ पर म पानवता के कोई चिन नजर नहीं आएंगे, you lost all earthly sense, यहाँ आकर के आप earthly mean प्रत्वी से सम्मंदित, जितने भी senses हैं, sense of perspectives हैं, prospective होते हैं, प्रीदरस से, यहाँ पर प्रत्वी के जितने भी प्रीदरस से हैं, वो दिखाई नहीं देंगे, आप यहाँ पर खोद होगे उन प् भूल जाते हैं, क्योंकि 6 महिने तक लगातार सुरिय दिन रहता है, तो यहाँ आकर हम समय को भी और प्रत्वी से सम्मंदित, जितने भी प्रीदरस से हैं, उन सब को हम यहाँ आकर के भूल जाते हैं, the visual scale ranges, visual mean देखने की, दरस्टी की, scale mean सीमा, दरस्टी की जो सीमा है, वो कहां तक range, उसकी range कहां तक जाती है हमारी निगाहें, from the microscopic, microscope होता है, अति सुकसम जीव, जो microscope की मदद से, सुकसम दरसी की मदद से देखे जा सकते हैं, यहाँ आकर के हम देखते हैं, कि हमारी जो नजरों की range है, दरस्टी देखने की जो ताकत है, वो सुकसम जीवों से लेक to the mighty, विशाल का जीवों तक बन जाती है, क्योंकि यहाँ पर कोई रुकावट नहीं है, हमें सुकसम जीव भी दिखाई देंगे, बिल्कुल सफेज चादर बरफ की धकी हुई है, और हम विशाल जीवों तक देख सकते हैं, मीड्ज और माइट्स, मीड्स और यह क्या होते ह हैं, चुद्रतम प्रानी होते हैं, बिल्कुल चोट चोटे कीट पतंगे होते हैं, मीड्ज और माइट्स, यहाँ कीट पतंगों से लेकर के, टू ब्लू वेल्स, नीली, जो बड़ी बड़ी वेल होती हैं, नीली, उनको हम देख सकते हैं, और आइसबर्ग और बरफ के जो लिडवाजदी साई जो बेल्जियम, यहाँ पर जो बरफ का सबसे बड़ा पहाड है, उसको रिकोर्ड किया गया था, कि वो बेल्जियम देश से भी ज्यादा बड़ा है, तो इतने बड़े बड़े बरफ के पहाड खड़े हैं, वहाँ पर, डे गो ओन एंड ओन, यहाँ दिन चलते रहते हैं, इन स्केरल निरंतर 24 आवर्स, 24 घंटे, यहाँ 24 घंटे तक निरंतर दिन चलते रहते हैं, इन आस्ट्रेल समर लाइड, आस्ट्रल होता है दक्षनी, दक्षन के गर्मी के प्रकास में लगातार दिन 24 घंटे चलते रहते हैं, एंड अभी क्वेशन, अ अभी क्यों सियास कहींगे हैं सरवयापी यहां पर सरवयापी साइलेंस खामोसी चाही रहती है और यह खामोसी इंट्रप्टिड केवल उस समय भंग होती है इंट्रप्ट बिन टूटना भंग होना only by the occasional जब बीच बीच में कभी कभार एवलेंस तूटती है और काल्विंग या सरकती है आई सीट बरफ की कोई बड़ी चादर बरफ का कोई बड़ा पार जब तूटता है या बैकर चलता है तब ही यहां पर आवाज आती है अन्यता यहां पर सरवयापक खामोसी चाही रहती ह कन सक्रेट का मतलब होता है एक धरम दिक्सी मतलब क्या कहेंगे हम इसको प्रतिस्था यह एक ऐसा सपना है एक ऐसी सोच है that will force you to place जो आपको एक ऐसे स्थान पर ले जाने के लिए मजबूर कर देती है yourself in the context होता है संदर्ब में of the earth's geological history geological होता है भूगरब ये history means इतियास ये एक ऐसी सोच है जो आपको परत्वी के भूगरब ये इतियास के संदर्ब में आपको जोड देती है जब आप यहां जाते हैं तो आपको लगता है कि परत्वी का भूगरब का इतियास यहीं पर दिखाई देगा तो आपको ये स्थान परत्वी के भूगरब ये इतियास के साथ इतियास के संदर्ब में देखने के लिए मजबूर कर देता है इसके आगे देखते हैं and for humans और इंसानों के लिए the prognosis prognosis क्या होता है बेटे prognosis होता है भविस्यमाणी आगे की सोचना भविस्यमाणी अब पूरव अनुमान और इंसानों के लिए इस परकार का पूरव अनुमान बिल्कुल सही नहीं है अगर हम परत्वी के बविस्यमानी के करें तो हमें लगेगा कि परत्वी तो नस्ट होने की कगार पर है परत्वी को बहुत बड़ा खत्रा है ऐसा हमें मैसूस होगा तो इस चैप्टर को हम थोड़ा थोड़ा करके पढ़ाएंगे आपको अच्छे से इसको समझना है और फिर क्विस्टन्स आपने याद करने है आज के लिए इतना ही काफी ओके बेटे बाई